चलिए, लंदन में भारतीय हाई कमीशन में तोड़फोड़ की घटना पर भारत सरकार सख्त ऐतराज जताया है और दिल्ली में ब्रिटिश हाई कमिश्नर को तलब किया है। इस बीच हाई कमीशन पर अब पहले से ज्यादा बड़ा Tiranga लगा दिया गया। दो तस्वीरें आप भी देख लीजिए कि कैसे लंदन में खालिस्तानी समर्थक amritpal singh के खिलाफ कार्रवाई में विरोध किया जा रहा है और लंदन में भारतीय हाई कमीशन में तोड़फोड़ भी की गई है। झंडे का अपमान किया गया और फिर भारत के सख्त रुख के बाद वहां पर झंडा वापस लगा दिया गया और बल्कि पहले से बड़ा झंडा वापस लगा दिया गया। तो वहीं लंदन में रविवार को भारतीय हाई कमीशन में तोड़फोड़ की घटना का विरोध सोमवार को नई दिल्ली में किया गया। नई दिल्ली में ब्रिटिश हाई कमीशन के बाहर सिखों ने खालिस्तानियों के खिलाफ बैनर पोस्टर लहराए और नारेबाजी की। कहा कि भारत हमारा स्वाभिमान है। इन सिखों के मुताबिक तिरंगे का अपमान किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और चले हमारे साथ हमारे बंसल एक्सप्लेनर शरद जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। शरद जी, जिस तरह से ये जो पूरा मामला है, एक वो वक्त याद आता है जब भिंडरावाला ने पूरे पंजाब में एक माहौल पैदा किया, दहशत का माहौल पैदा किया और उस पर लगाम लगाने की भी कोशिश की। हमारे देश ने एक प्रधानमंत्री को भी खोया। क्या फिर से पंजाब को जलाने की साजिश है?
देखिए, खालिस्तान की अगर बात करें तो ये मांग कभी पूरी तरह ख़त्म नहीं हुई और इसकी जो जड़ें थी वो मुख्य तौर पर कनाडा में, बेल्जियम में, इंग्लैंड में और यूरोप के एक दो जो देश थे वहाँ कुछ ना कुछ खालिस्तानी समर्थक किसी न किसी रूप में मौजूद रहे। लेकिन अगर हम इसका विश्लेषण करें कि ये अचानक से सर क्यों उठा रहा है, तो एक तो हमारा पड़ोसी मुल्क जिस पर आरोप है कि वो इसको प्रश्रय देता आया है शुरू से, और अब उसने अपनी रणनीति बदली है, ऐसा मानना इसको माना जा सकता है। और जो ऑब्जर्वर्स हैं वो मानते हैं कि इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान इसके पीछे हो सकता है। कारण अगर हम देखें तो बीते करीब सात आठ वर्षों से खालिस्तान मूवमेंट को लेकर हमने तेज़ी आनी इस पूरे मामले में देखी है और पंजाब में लगातार किसी न किसी रूप में घटनाएं लगातार सामने आई हैं, चाहे स्वर्ण मंदिर में बरसी मनाने की बात हो या भिंडरावाले के पोस्टर लहराने की बात हो। कारण ये है कि जिस तरह से 2014 के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी की सरकार आगे आई है और उसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो मान्यता और जिस तरह का एक ताकत बढ़ी है, इंटरनेशनल डिप्लोमेसी भारत की काफ़ी मजबूत मानी गई है, उसके बाद पाकिस्तान का अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर जिस तरह उसकी मुखालिफत हुई है और उसको शर्मिंदगी और उसका सर नीचा हुआ है, तो पाकिस्तान ने आतंकवाद को लेकर अपनी रणनीति को बदलकर खालिस्तान की तरफ मोड़ने की कोशिश की है। और यही वजह है कि न सिर्फ ये माना जा रहा है कि खालिस्तान मूवमेंट के कुछ प्रमुख सिख नेता पाकिस्तान में हैं इस समय, जिसमें एक रिंदा का नाम, हरविंदर सिंह रिंदा का नाम काफ़ी अहम है। और आपको याद होगा कि दर्शकों को भी हम बता दें कि 2022 में जब पंजाब पुलिस के इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर पर हमला हुआ था तो उसे यूं तो एक सामान्य हमले के तौर पर देखा गया, लेकिन जब जांच के दौरान ये पाया गया कि आरपीजी का इस हमले में इस्तेमाल हुआ था, यानी कि रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड, जो कि एक बहुत ही सोफिस्टिकेटेड हथियार है, तब ये बात सामने आई कि इसके पीछे कुछ ना कुछ ताकतें बड़े मजबूती से लगी हुई हैं। और जिस तरह से amritpal singh जो पंजाब वारिस पंजाब दे का ये जो मूवमेंट खड़ा करने की कोशिश है, ये दरअसल भारत को कहीं ना कहीं परेशान करने की और अस्थिर करने की कोशिश है। जिस तरह से आप देखिए ऑस्ट्रेलिया और कुछ और कनाडा में भारतीय मंदिरों पर हमले हुए हैं, जिस तरह ये सारी चीजें कहीं ना कहीं डिजाइन इसके पीछे पड़ोसी मुल्क का नजर आता है। बहुत सख्ती से निपटना होगा। एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है दिनेश की, जब भी रीजनल पार्टी की सरकारें होती हैं तो बड़, जो बड़ी पार्टी होती है उससे उनके तालमेल को लेकर बहुत सावधानी बरती जानी चाहिए दोनों पक्षों की तरफ से।
जी।
और मुझे लगता है कि ये बिल्कुल सही वक्त है कि आपकी सरकार है पंजाब में और बीजेपी की सरकार केंद्र में, दोनों के बीच में इस मसले पर बहुत गहरा तालमेल होना चाहिए, होगा ही। लेकिन मैं फिर कहूंगा कि इस पर और तवज्जो दी जानी चाहिए। राजनीति अपनी जगह है, लेकिन हम राष्ट्रहित को सबसे ऊपर रखते हैं। और यही वजह है कि चाहे amritpal singh की गिरफ्तारी की बात हो या तमाम जो मुद्दे हैं, इस पर जिस तरह से आम आदमी पार्टी आगे बढ़ी है, लेकिन मुझे लगता है कि दोनों ही सरकारों को, आम आदमी पार्टी को और बीजेपी को, बहुत तालमेल से इस मसले पर आगे बढ़ना है, क्योंकि हमने पंजाब में इसके पहले भी बहुत हिंसा और खून बहते देखा है। जी।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और जिस तरह से जो माहौल बनाने की भी एक कोशिश की जा रही है, उस माहौल से निपटने का भी प्रयास होगा।